नमस्कार, आप देख रहे हैं tnp news और मैं हूं आपके साथ प्रीति भारद्वाज। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ, जहां दिल्ली से बड़ी खबर आपको बता दें, आम आदमी पार्टी को Supreme Court से बड़ी राहत मिली है। Supreme Court ने Manish Sisodia को जमानत दे दी है। 10 लाख रुपए का बेल बॉन्ड भरना होगा। दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता Manish Sisodia को Supreme Court से जमानत मिल चुकी है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, दिल्ली के तथाकथित शराब घोटाले मामले में सिसोदिया 26 फरवरी 2023 से ही हिरासत में हैं। Manish Sisodia की जमानत याचिका पर Supreme Court ने 6 अगस्त को फैसला सुनाया था, लेकिन उसे सुरक्षित रख लिया था। फिलहाल Supreme Court ने उन्हें जमानत दे दी है, लेकिन सिसोदिया को 10 लाख रुपए के निजी मुचलके भरने होंगे और 2 श्योरिटी जमा करनी होगी। तो बड़ी खबर आपको बता दें, आम आदमी पार्टी की एक तरीके से जीत हुई है, चूंकि शराब नीति के मामले में लगातार जब से इस नीति को लाया गया, एलजी ने इस नीति पर आपत्ति जताई और उसके बाद से लेकर अभी तक अलग अलग प्रकरण में सुनवाई हो रही है। Manish Sisodia जो कि दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम हैं, उनकी गिरफ्तारी 22 फरवरी 2023 को होती है, जिसके बाद ये पूरा मामला एक बार फिर से तूल पकड़ता है। धीरे धीरे करके तमाम जो नाम इसमें शामिल होते हैं उन सभी पर जांच की आंच पड़ती है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी इसी मामले से जुड़े हुए प्रकरण में जेल में बंद है। आपको बता दें कि 17 महीने के बाद Supreme Court से दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia को जमानत मिल चुकी है। Supreme Court से ये बड़ी राहत आम आदमी पार्टी को दी गई है। शराब नीति के मामले में दरअसल आरोप था कि यहाँ पर कुछ निजी इन्वेस्टर्स जो हैं, जो लोग शराब कारोबारी हैं, उनको यहाँ पर फायदा पहुंचाने के लिए दिल्ली सरकार की ओर से शराब नीति में कुछ यहाँ पर बदलाव किए गए, जिसके बाद पूरी दिल्ली की सियासत इसी पर शुरू हो गई और एक एक करके तमाम लोग इस पूरे मामले में जांच की आंच में भी फंसते रहे। लेकिन ऐसे में 17 महीने के बाद Manish Sisodia को Supreme Court की ओर से जमानत दी गई है। 10 लाख का बेल बॉन्ड भी भरना होगा। ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता शिवम पांडे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिवम, 17 महीने के लंबे इंतजार के बाद आम आदमी पार्टी को थोड़ी सी राहत मिली है, चूंकि Manish Sisodia को अब Supreme Court ने जमानत दे दी है।
प्रीति जी, आपको बताना चाहूंगा कि देखा जाए आम आदमी पार्टी के जो पूर्व मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री रह चुके Manish Sisodia को आज कहीं ना कहीं एक बड़ी राहत मिली है, क्योंकि साफ तौर से देखा जाए तो इनको कहीं ना कहीं जमानत मिली है। 17 महीने से कड़ी मशक्कत की बात अगर बात किया जाए, राउज एवेन्यू कोर्ट से Delhi high court, Delhi high court से Supreme Court, तो यानी बात किया जाए कई जगह ऐसे दर दर की ठोकरें खाते हुए आज 17 महीने बाद Manish Sisodia को जमानत मिली है और इस जमानत से बाहर आएंगे, क्योंकि देखा जाए तो लगातार कहीं ना कहीं Manish Sisodia के जो दलीलें थी वो लगातार कोर्ट के सामने रखी जा रही थी और कहीं ना कहीं अब 17 महीने बाद Manish Sisodia को एक जमानत मिली है और बड़ी जमानत मिली है, क्योंकि देखा जाए तो दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले के रुख के बाद कहीं ना कहीं Supreme Court का भी दरवाजा खटखटाया था। तो Supreme Court ने पूरी तरीके से देखा जाए तो जमानत को जो फैसले था उसको सुरक्षित रखा था, लेकिन आज कहीं ना कहीं Manish Sisodia को जमानत मिली है लगभग 17 महीने के बाद। यानी बात किया जाए कि लगातार उनकी पत्नी की तबीयत खराब होने के बाद भी जमानत नहीं मिल सकी थी। कहीं ना कहीं आज देखा जाए तो Manish Sisodia को एक बड़ी आम आदमी पार्टी को एक बड़ी राहत मिली, क्योंकि 17 महीने बाद Manish Sisodia जेल से बाहर आएंगे और कहीं ना कहीं देखा जाए तो 1 लाख रुपए की मुचक्कल पर इनको बाहर निकाला जा रहा है। जी
अभी क्या क्या शर्तें लागू होने वाली है Manish Sisodia के ऊपर, शिवम, इसके बारे में भी जानकारी दी।
बिल्कुल प्रीति जी, आपको बताना चाहूंगा कि अभी का कोर्ट का फैसला है, कोर्ट के फैसले के बाद क्या क्या वो दलीलें दी जाएगी, क्या क्या कोर्ट अपना रखेगा, क्या क्या मुद्दे रखेंगे, ये तो देखा जाए तो उसके बाद ही पता चल सकता है कि क्योंकि कोर्ट की कार्रवाई अभी अंदर चल रही है। लेकिन अभी देखा जाए तो Manish Sisodia को शराब नीति मामले में एक बार फिर Supreme Court से जमानत मिल गई है। लगभग देखा जाए तो अभी जो सोर्सेज की जानकारी से निकल के आ रही है कि 10 रात के मुकलके पर इनको जमानत मिल गई है। यानी देखा जाए तो यह आम आदमी पार्टी की एक बड़ी जीत मानी जा रही है और कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो नियम और शर्त होगा वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से अभी कुछ देर के बाद कोर्ट के बाहर आएगा कि अरविंद Manish Sisodia को किन शर्तों पर छोड़ा जा रहा है, क्या क्या मुद्दे हैं और साथ ही साथ देखा जाए कि ये किससे, यानी देखा जाए तो जो इनके गवाह थे उनसे मिल सकते हैं या नहीं मिल सकते, क्योंकि कोर्ट के फैसले के बाद लगातार अब लिखा जा रहा है और कुछ देर बाद देखा जाए तो प्रीति जी आपको बताना चाहूंगा कि ये फैसले भी आ जाएंगे और साथ ही साथ कई दलीलें भी रखी गई हैं। जो Manish Sisodia के वकील थे उनकी तरफ से कई आज कोर्ट में दलीलें रखी गई थी पहले और उसके बाद फैसला सुरक्षित रखा गया। तो यानी बात किया जाए आज Manish Sisodia और आम आदमी पार्टी को एक बड़ी राहत मिलती हुई नजर आ रही है। जी
बिल्कुल, चूंकि देखिए Manish Sisodia के ऊपर ईडी का भी शिकंजा था, सीबीआई का भी शिकंजा था। शराब नीति में भ्रष्टाचार को लेकर सीबीआई वहां पर जांच पड़ताल कर रही थी, तो वहीं दोबारा उनको ईडी की भी ओर से पिछले साल ही गिरफ्तार कर लिया गया था। क्या कुछ वो अहम बिंदु हैं जिस पर Supreme Court ने भी नजर डाला है और Supreme Court ने दरअसल निचली अदालतों को भी कहा है कि इन बातों को गौर में रखना चाहिए, इन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, चूंकि आरोपी कोई भी हो, बेशक आरोप उस पर कुछ भी लगे हो, लेकिन Supreme Court ने यह भी कहा है कि हाई कोर्ट या फिर निचली अदालत ये भी ना भूले कि जमानत एक प्रकरण होता है, एक उसका प्रारूप होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखा जाए अगर हम इससे पहले की बात किया जाए जो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल थे उनकी जमानत की बात किया जाए तो कहीं ना कहीं ऐसी प्रक्रिया हुई थी कि निचली अदालत ने उनको जमानत का आदेश दे दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं जो ईडी के वकील थे वो दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटा के कहीं ना कहीं स्टे लगाया था। लेकिन इस बार Supreme Court ने साफ तौर के स्पष्ट शब्दों में कहा है कि सभी कोर्टों को कहा है कि कहीं ना कहीं अगर राहत दी जाती है तो उनके कई दलीलों को देखते हुए राहत दी जाती है। यानी Manish Sisodia के जो वकील थे वो पूरी तरीके से दलील रखे थे Supreme Court के अंदर और Supreme Court ने आज बड़ी राहत देते हुए नजर आए, क्योंकि साफ तौर से देखा जाए तो लगातार Manish Sisodia 17 महीने बाद यानी देखा जाए तो बाहर निकल के आएगा। और आपको जो सोर्सों से जानकारी मिल के आ रहा है प्रीति जी, वो भी बताना चाहूंगा कि आज शाम को ही Manish Sisodia को रिहा किया जाएगा। यानी तिहाड़ जेल से आज शाम को ही Manish Sisodia को बेल बॉन्ड पर साइन किया जाएगा। उसके बाद कहीं ना कहीं वो तिहाड़ जेल से आज शाम को ही बाहर आ जाएंगे। तो यानी पूरी प्रक्रिया देखा जाए तो माननीय सर्वोच्च अदालत ने कहीं ना कहीं एक बार Manish Sisodia को और आम आदमी पार्टी की झोली में खुशी का लहर फेंका। तो यानी बात किया जाए कि पूरी तरीके से एक राहत देते हुए नजर आ रही है। जी
आम आदमी पार्टी के नेताओं की ओर से भी काफी प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हो चुकी है। शिवम, संजय सिंह तो कह रहे हैं कि ये 17 महीने उनके जीवन के ये बर्बाद हो चुके हैं, अब कौन लौटाएगा? कह रहे सत्य की जीत हुई है।
बिल्कुल, देखा जाए अगर प्रीति जी आपको बताना चाहूंगा तो लगातार कहीं ना कहीं देखा जाए तो आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं, जो मंत्री हैं, जो कार्यकर्ता हैं, लगातार सड़कों पर लड़ाई लड़ते रहे। यानी Manish Sisodia की बात कर ले, उनके जेल जाने के बाद कहीं ना कहीं लड़ाई लड़ते थे और उसके बाद अरविंद केजरीवाल के जाने के बाद यानी देखा जाए तो अब कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी का खुशी का लहर देखा जा रहा है। क्योंकि इससे पहले की बात किया जाए संजय सिंह भी जेल गए थे, उनके आने के बाद कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी में खुशी की लहर थी। और फिर आज देखा जाए तो कहीं ना कहीं Manish Sisodia के छूटने के बाद एक बार फिर खुशी का लहर है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो पूरी तरीके से आज 17 महीने बाद एक बड़ा फैसला आया है, क्योंकि पिछले साल देखा जाए 26 फरवरी को Manish Sisodia को गिरफ्तार करके तिहाड़ जेल में बंद किया गया था। तो पूरी तरीके से एक बार फिर जस्टिस का जो फैसला था वो बड़ा फैसला था, आम आदमी पार्टी के फेवर में फैसला था। तो कहीं ना कहीं देखा जाए कि आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं, निगम पार्षद है, कैबिनेट मंत्री हैं, और साथ ही साथ देखा जाए सब में खुशी का लहर देखने को मिल रहा है प्रीति जी पूरी तरीके से।
ठीक है,
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया शिवम आपका तमाम जानकारियों के लिए।